में जो अराजकता का माहौल है, वो कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दोनों की मिली भगत का नतीजा है। ये मिली भगत अनेक कारणों से है। लोग दिल्ली सरकार को पूछने लगे थे कि भाई भ्रष्टाचार के खिलाफ शीला दीक्षित सरकार पर आपने कार्रवाई करनी थी, क्या हुआ? उसका जवाब उनके पास नहीं था। कोर्ट ने जिसे दोषारोपित किया है, ऐसे मंत्री को बचाना उनका मकसद है और मोदी से बचना कांग्रेस की मजबूरी है। तो देश मोदी के एजेंडे पर चर्चा न करे, इसके लिए मुद्दा भटकाने की ये कोशिश है और ये कांग्रेस और आम आदमी पार्टी की मिलीभगत है और इनका एग्जिट प्लान भी तय है, कितने दिन चलने देना है, कब समाप्त करना है, लोगों को तकलीफ देंगे, नौटंकी करेंगे और आखिर इसमें से कुछ भी कारण बताकर बाहर निकलेंगे। Arvind Kejeriwal जंतर मंतर से अन्ना के आंदोलन को अचानक समाप्त कर दिया, ये कहकर कि अब आंदोलन से कुछ नहीं होता, धरने से कुछ नहीं होता, अब सरकार में जाना चाहिए। अब सरकार में आने के बाद वो कह रहे कि सरकार में जाने से कुछ नहीं होता, धरना करना चाहिए। लोगों को मूर्ख समझने की गलती वो कर रहे हैं। लेकिन हमारा मुख्य मुद्दा ये कांग्रेस की मिलीभगत का ही है। और आज जो केजरीवाल ने 26 जनवरी के संबंध में बयान दिया है कि ये तो केवल झांकियों का जुलूस है, ये गणतंत्र का अपमान है, ये सीमा का रक्षण करने वाले सेना का अपमान है, क्योंकि 26 जनवरी को देश सीमा के रक्षण करने वाले सेना को सलाम करते हैं और उस सेना को जो देश प्रणाम करता है उसका ये अपमान है।